Jay Jagannath, स्वागत है गाइस आप सभी का। भाई मैंने जैसे आप सबको you know बताया था कि आइडल्स का ट्यूटोरियल मैं आ, जल्दी लाने वाला हूँ, तो yes here we go guys. तो सबसे पहले तो भाई जो Jagannath ji की idol सब मैं दिखा देता हूँ, दाऊ जी की है, सुभद्रा जी की और जगन्नाथ महाप्रभु की है। हाँ देखो Minecraft तो शेप डिफरेंसेस होंगे, सुदर्शन जी भी है, तो यस डेफिनेटली तो ये मैं सिखाने वाला हूँ और काफ़ी बढ़िया बना है। तो यस जो नीचे बेस है वाइट कलर का रखा है, सो आइडल्स का कलर अच्छे से दिखे। और यहाँ पे सारे बैनर्स जो बना के रखे, मतलब बहुत आसान है बनाने, वो भी बता दूंगा, ठीक है। आ, तो तिलक से लेके एवरीथिंग we have here. और ये छोटी आइडल्स ही आप रथ में भी यूज़ कर पाओगे। वैसे जो मैंने जगन्नाथ जी का मंदिर बनाया था ना बहुत पहले, नहीं देखा ज़रूर से सर्च कीजिए। यहाँ पे जो सामग्री चाहिए सारी, वुल्स, कंक्रीट और बैनर्स। तो यस यहाँ पे देखो दाऊ जी के हाथ में हल है और जगन्नाथ महाप्रभु के हाथ में सुदर्शन चक्र और शंख है। तो ये कैसे बनाने, चलिए वाइट वुल जो है सबसे पहले हम नीचे लेंगे। 21 ब्लॉक्स आपको प्लेस करने हैं, 21 बाई 5, ठीक है। इसकी जो आ, जो लेंथ है वो है 25 ब्लॉक्स, सॉरी 21 ब्लॉक्स की, और आपको प्लेस करना है 21 बाई 5, जो विड्थ है वो 5 ब्लॉक्स की। आ, तो here here we go 1 2 3 4 5 और ये 21 ब्लॉक्स हो चुका है। अब सबसे पहले सुदर्शन जो है ये बना देंगे, चार वाइट कंक्रीट, इसके ऊपर एक रेड कंक्रीट। तो ये तो जो है वो सुदर्शन बन चुके हैं, ठीक है। बैनर मैं आखिरी में लगाऊंगा। अब बारी है दाऊ जी की, तो थ्री बाई थ्री यानी कि तीन रेड वुल्स, फिर तीन स्पेस हमको छोड़नी है। हियर एक दो तीन, उसके बाद थ्री बाई टू जो सुभद्रा जी की, और वापस थ्री बाई थ्री जो जगन्नाथ जी है, जो पीताम्बर है ना वो बनाना है हमको एक तरीके से, जो वस्त्र है, ठीक है। और यहाँ पे आगे भी तीन जो है वो आप प्लेस कर सकते हो। उसके बाद बैनर्स भी लगाएंगे, मैं बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पे तीन और यहाँ पे तीन। अब यहाँ पे ना वाइट कंक्रीट है, ये हमको प्लेस करने हैं थ्री। यहाँ पे भी तीन तीन लेयर्स करनी है। यहाँ पे येलो कंक्रीट 1 2 3, और यहाँ पे रहेंगे ब्लैक कंक्रीट। भाई ये रथ यात्रा का फेस्टिवल ना पूरे साल में एक बार आता है। चैरियट जो Jagannath Puri का जो मेन है, वैसे अहमदाबाद में भी होता है। यहाँ पे रेड कंक्रीट लेना है, वुल नहीं, ऊपर की साइड, ये खास ध्यान रखेगा, ठीक है। और यहाँ पे चार प्लेस करना और एक तरफ हाथ, एक और, और ये हाथ। यहाँ पे जो हैंड्स है ना वो हम आ, इसी रेड कंक्रीट्स के बनाने वाले हैं। वैसे सुभद्रा जी के तो यहाँ पे हाथ नहीं होंगे, तो बस ये 1 2 3 एंड 1 2 3, और जगन्नाथ जी के भी 1 2 3 4, यहाँ पे 1 2 3 और यहाँ पे 1 2 3 4।
तो ये बेसिकली जो स्ट्रक्चर्स है ये आइडल्स के रेडी हो चुके हैं। अब बारी है बैनर लगाने की, जिससे इसको रियल एकदम जो है इफेक्ट मिल जाएगा, ठीक है, and it will look pretty complete. तो सबसे पहले तो आइटम फ्रेम लेंगे, क्योंकि वो जो हाथ है ना दाऊ जी के और जगन्नाथ जी के, वहाँ पे एक तो आप पिकैक्स ले लीजिए, एक लाइटनिंग रॉड ले रहा हूँ, फिर म्यूज़िक डिस्क एक, और ये जो है शेल ये ले रहे। तो दाऊ जी के सबसे पहले तो एक तरफ रॉड, एक तरफ हल, यानी कि ये जो पिकैक्स है ये। फिर यहाँ पे भी दो आइटम फ्रेम्स मैंने ग्लोइंग वाली ली है, आप नॉर्मल ले सकते हो, इनविजिबल भी ले सकते हो। सुदर्शन चक्र और ये शंख, तो ये रूप में हमने डिस्क और शेल दोनों लगा दिए हैं। अब बारी है बैनर। तो गाइस बैनर जो है ये एकदम सिंपल है, वाइट बैनर, उसमें रेड बॉर्डर बनाया है और बीच में बस कर दिया एक लाल कलर का राउंड सर्कल, ठीक है। और ये जो है आ, सब जगह तीनों जगह ये आइज है ये कॉमन होगी, तो यस। और जो बाकी है वो ब्लैक बैनर लिया, उसमें रेड शेड, येलो बैनर में red shade and white banner में रेड शेड, बस नीचे नीचे की तरफ सेवेंटी फाइव थर्टी परसेंट वैसे किया है। और अब बारी जो है वो तिलक की है, और पीताम्बर पे जो डिज़ाइंस है ना उनकी भी है, तो वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो जो सुभद्रा जी के जो जो है वहाँ पे ना मैं बताता हूँ, ये अलग से बनाया है थोड़ा, you know एक फ्लावर चार्ज पैटर्न है वो यूज़ करके बनाया है। और ये पीताम्बर यहाँ पे ऑरेंज या मतलब गोल्डन भी ले सकते हो, ये तो एकदम सिंपल है, ये भी मैं बताता हूँ। और जो जो तिलक है जो मेन, ये देखो यहाँ पे ना मैं रेड कलर का बैनर ले रहा हूँ और येलो डाई ले लेंगे, ठीक है। और लूम में डाल के सिंपली ये जो आ, हम यहाँ पे ना गोल्डन कर सकते हैं। हाँ अब सही दिख रहा है, अब एकदम मैचिंग भी दिख रहा है, तो जो साड़ी है वो अच्छी दिखेगी। तो ये भी हो चुका है रेडी। अब बारी है जो है ये आ, सुदर्शन की। यहाँ पे मैंने पूरा फ्लावर चार्ज लिया है रेड और येलो मिक्स करके, और बाकी जो पीताम्बर वाला पैटर्न है ना वो लगाना है, ठीक है। और अब जगन्नाथ जी, इससे पहले यहाँ पे देखे देन ये हम दाऊ जी को कर देंगे और जगन्नाथ महाप्रभु को। तो भाई ये भी हो चुका है रेडी एंड अब लग रहा है फुल्ली एकदम रियलिस्टिक छोटी छोटी आइडल्स जो कि आप अपने रथ के अंदर भी आ, प्लेस कर सकते हो। और यहाँ पे पैटर्न्स देख लो, अगर आपको समझ नहीं आता you can just pause and make it in the loom, ठीक है भाई। और रथ का भी मैंने ट्यूटोरियल दिया था अब बहुत टाइम पहले, तो वो भी आप सर्च करके ना बना सकते हो। तो यस गाइस ज़रूर से लाइक कीजिए। और ये जगन्नाथ जी, दाऊ जी एंड सुभद्रा जी का ये ट्यूटोरियल था आइडल का। उम्मीद रखता हूँ कि आप सबको ये पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। तो ज़रूर से बनाइए और enjoy the the chariot festival. ज़रूर से अभी आना बाकी it will be सुपर you know. तो यस गाइस ज़रूर से Like कीजिए एंड share कीजिए। मिलेंगे नए वीडियो में। Thank you for watching. Jai Jagannath.